ये है हमारी न्यू डिश शाही anda keema, जो खाने में बेहद लजीज है।
हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Rashmi और आप मेरे साथ देख रहे हैं Zaika-E-Rasoi. तो दोस्तों, आज मैं सूरत की फेमस डिश आपके साथ शेयर कर रही हूं जिसका नाम है anda keema. तो आज हम अंडे से कीमा बनाएंगे। अब तक तो नॉन वेज से बनाते थे, लाइक, मटन कीमा, चिकन कीमा। आज हम बनाएंगे अंडे का कीमा। तो अंडे का कीमा बनाने के लिए मैंने 10 अंडे लिए हैं और 2 से 3 बड़ी प्याज जो मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर ली थी बारीक बारीक, और इसका मैंने जूस भी बाहर निकाल दिया, बिल्कुल सुखा ली है। ये देखिए, ये जूस निकला है इसका प्याज का। इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं बालों में लगाने के लिए, उससे क्या होगा, डैंड्रफ नहीं होगी। और मैंने यहाँ पर टमाटर को भी बारीक चॉप कर लिया है। टमाटर लिए हैं मैंने 4 से 5, यानी कि वेट की बात करें तो हो जाएंगे ये 250 ग्राम टमाटर। और थोड़ी सी हरी मिर्च ले ली है और हरा धनिया गार्निशिंग के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो एक कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है। तेल हल्का गरम हो चुका है। अब इसमें डाल देते हैं हम सबसे पहले ज़ीरा। ज़ीरे को थोड़ा सा हिलाएंगे और फिर डाल देंगे इसमें प्याज जो हमने चॉप करके रखी है, और इसको ब्राउन होने तक भूनेंगे। प्याज ब्राउन हो गई है। अब इसमें हमने डाल दिया है, अ, लहसुन अदरक का पेस्ट 1 चम्मच। अब इसे हल्का सा भूनेंगे ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। अब इसमें डाल देंगे 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा चलाएंगे। और फिर इसमें डाल देंगे 2 चम्मच, अ, धनिया पाउडर। फिर थोड़ा सा चलाएंगे इसको ताकि मसाले हमारे जल ना जाएं, इस बात का भी ध्यान रखना है। तो इसके लिए हम डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा पानी और फिर हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी और फिर इसको भून लेंगे। जब मसाला थोड़ा भुन जाएगा हल्का सा, फिर इसमें हम डाल देते हैं अपने चॉप किए हुए टमाटर। और टमाटरों को हम गलने तक इसमें थोड़ा सा पकाएंगे, यानी कि स्लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और इनको अच्छे से गला लेंगे। टमाटर को मसाले में मैश कर देंगे और साथ ही डाल देंगे इसमें हम नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और गलने तक पकाएंगे। जब तक हमारे टमाटर गल रहे हैं तब तक हम अंडे को ग्रेट कर लेते हैं। सारे अंडों को हम इसी तरह से ग्रेट कर लेंगे बारीक बारीक, क्योंकि हमें अंडे का कीमा बनाना है ना, तो इस वजह से ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो ये सारे अंडे हमारे ग्रेट हो चुके हैं। उबले हुए अंडे लिए थे मैंने, पहले ही उबाल लिए थे। और तब तक हमारा, अ, टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं, मसाला भुनने लगा है। थोड़ा सा और इसको मिलाएंगे, हिलाएंगे ताकि मसाला तेल छोड़ दे। मसाले ने तेल छोड़ दिया है और ये बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है।
अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा गरम मसाला। यही कोई आधे चम्मच गरम मसाला लिया है मैंने और तीन से चार हरी मिर्च कटी हुई वो डाल दी हैं और इनको थोड़ा सा चला देंगे हम ताकि गरम मसाले की खुशबू अच्छी तरह से मसाले में आ जाए। और अब इसमें डाल देंगे हम अपना ये anda keema जो हमने ग्रेट करके रखा है, कीमा बनाकर रखा है, उसको फिर हम अच्छी तरह से मसाले में मिक्स करेंगे। और ये जो प्याज का रस हमने निकाल कर रखा था दोस्तों, प्याज का रस हम इसलिए निकाल देते हैं ताकि जो प्याज की स्मेल है वो जल्दी दूर हो जाए और ज़्यादा सब्ज़ी में आए ना। तो ऐसा इसलिए किया था मैंने, जो प्याज का रस निकाल दिया था। और अंडा हमारे बिल्कुल हमने मिक्स कर लिए हैं, इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी हमने डाला है ताकि ये थोड़ा सा हम इसे एक मिनट के लिए थोड़ा पका सकें, क्योंकि अंडा और जो मसाला हमारा था वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, आपस में अलग-अलग ना रहे। तो इसके लिए थोड़ी सी देर ढककर पकाएंगे, बस आधा मिनट तक। फिर हम इसको खोल लेंगे और इसको अच्छे से फिर से चलाएंगे। इसको तब तक भूनेंगे हम जब तक ये कढ़ाई ना छोड़ दे और इसमें तेल सरफेस पर ना आ जाए, तब तक हम इसकी भुनाई करेंगे। कोई भी चीज़ अच्छी तरह से भूनी जाती है तभी उसमें एक अलग सा टेस्ट आ जाता है। जितना ज़्यादा भूनोगे उतना ज़्यादा अच्छी सब्ज़ी बनती है। वो ये वाली कहावत है ना, जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा होगा, तो सब्ज़ी का भी यही हिसाब है।
अब हम डाल देते हैं इसमें एक नींबू का रस जो हमने निकाल कर रखा था वो।
इससे क्या होता है, अंडे में थोड़ा खट्टापन भी आ जाता है और अंडे की जो स्मेल होती है ना वो भी दूर हो जाती है। और तीखा और खट्टा लगता है थोड़ा-थोड़ा खाने में तो बहुत टेस्टी लगता है। साथ ही डाल देंगे हम इसमें हरा धनिया और हरे धनिया को डाल के अच्छे से मिला देंगे। बस हमारा अंडा करी, मतलब अंडा करी तो नहीं है, अंडे का कीमा तैयार हो चुका है। अब इसको हम एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। तो सारा कीमा हमने सर्विंग बाउल में निकाल लिया है। अब हम इसमें लगाएंगे तड़का। तड़का लगाना बहुत ज़रूरी है इसमें। तो इसके लिए हमने एक पैन ले लिया है और उसमें डाल लिया है थोड़ा सा तेल। तेल को थोड़ा सा गर्म करेंगे और इसमें डाल देंगे हम एक से डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा इसको हिलाएंगे। मतलब इतना ज़्यादा देर नहीं रखना, हमें इसे हल्की सी देर रखना है क्योंकि मिर्च हमारी जल ना जाए, बस अच्छे से इसमें मिल जाए तेल में। और गरम-गरम थोड़ा गरम तेल फिर हम उठाकर तड़का लगा देंगे। इसका तड़का ऊपर से जब लगता है कश्मीरी लाल मिर्च का तो इसमें जो रेड रेड कलर आता है बहुत अच्छा लगता है। और फ़ौरन ढक देंगे ताकि जो तेल, गरम तेल और मिर्च हमने जो तड़का लगाया है उसका फ्लेवर अच्छे से कीमे में आ जाए। ये देखिए कितना अच्छा कलर दिख रहा है हमारे अंडे कीमे का।
तो बताइए दोस्तों, आप लोगों को मेरी ये सूरत की फेमस डिश anda keema कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा।
मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।